चलिए यहाँ पर बात करेंगे ECS T10 यहाँ पर पुर्तगाल टी टेन जो नया स्टार्ट हो रहा है OEI versus MAL के बीच जो यहाँ पर खेला जाएगा। लेकिन भैया ये नया नहीं है, 2022 के अंत में देखोगे बहुत सारे मुकाबले खेले थे, करीबन 15 से 20 मुकाबले यहाँ पर MAL की टीम ने खेला, OEI की टीम ने भी बहुत सारे मुकाबले खेले, फिर दोनों टीम आपस में भी बहुत सारा मुकाबला खेला। तो हम लोग स्कोर कार्ड देखेंगे, बहुत सारा ऐसा प्लेयर है जो कैप्टन वाइस के लिए ऑप्शन है, तीन चार प्लेयर ऐसे है जो कैप्टन वाइस के सबसे बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। तो क्या वो उन चार में से किन के साथ हम लोगों को जाना चाहिए, सारा कुछ देखेंगे। एसएल के साथ साथ जीएल पे भी अटैक होगा, क्योंकि फर्स्ट मुकाबला किसी भी सीरीज का जीएल के लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होता है। क्यों महत्वपूर्ण होता है सारा कुछ देखेंगे, लेकिन अगर यदि आप इस मुकाबले खेल रहे हो तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना, क्योंकि वहां पर मिलेगा फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूं। इनके अलावा जीएल से रिलेटेड बहुत सारे अपडेट जो जीएल विन करने के लिए काफ़ी और बहुत सारे लोग कर भी रहे हैं, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है। तो दोस्तों यहाँ पर MAL की टीम का यहाँ पर स्कोर कार्ड देखा जब बहुत ज़्यादा स्कोर कार्ड है, इसलिए सारे प्लेयर के बारे में बोलना जरूरी नहीं, लेकिन मैं यहाँ पर बता देता हूँ। यहाँ पर एस अली जेड शाह ओपन आए थे, इनके अलावा एन शाहजाद टीम के कैप्टन, एस सरवर एस जैब यहाँ पर इनका बैटिंग क्रम आया था। गेंदबाजी में एन शहजाद ने दो ओवर डाला था, साथ में एन शहजाद तीसरे नंबर पे आया था। एस सरवर ने भी दो ओवर डाला था, ये चौथे नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आया था। ये महमूद यहाँ पर एक ही ओवर डाला, पिटाई पड़ी, ज़्यादा ओवर नहीं डाला। टी टेन में अक्सर होता है कि पिटाई पड़ने पे एक ही ओवर डाला जाता है। इस महिसाम की बात की, इनको भी अच्छा खासा पिटाई पड़ा तो एक ओवर में चौदह रन दिया और नहीं आया। ये जैब दो ओवर कंप्लीट किया, बल्लेबाजी यहाँ पर देखा जाए तो यहाँ पर पाँचवें नंबर पे आए। तो दोस्तों ये तीन यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाते हैं, तीनों यहाँ पर देख सकते हो, one down two down three down आएंगे और दोनों के दोनों तीनों के तीनों गेंदबाजी भी दो दो ओवर कर रहे हैं। वही सबीर एक बढ़िया गेंदबाज है, बल्लेबाजी से उम्मीद ज़्यादा ना रखे तो बेहतर है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट चार प्लेयर तो नजर आता है। अगला score card S Ali Z Shah N Shahzad A Zaib, same उसी प्रकार से यहाँ पर देख सकते हो बल्लेबाजी क्रम रहा और गेंदबाजी क्रम सेम उसी प्रकार। एन शाहजाद एक विकेट, एस सरवर दो ओवर में छब्बीस रन दिए, हालांकि एन सरवर का यहाँ पर बल्लेबाजी नहीं आया। इनके लिए वाई सबीर एक ओवर में सोलह रन। तो टी टेन में याद रखना, जिस ओवर जिस बॉलर का पिटाई पड़ गया तो वो दोबारा नहीं करेगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं इस महासीन का अच्छा ओवर गया तो दो विकेटें ले गया, दो ओवर करवाया। वाई सबीर का पहले मैच में अच्छा गया तो इनसे ओवर दो कराया गया, ये विकेटें ले गया, इनसे एक ही ओवर कराया गया क्योंकि महंगा गया। इन ए सिंह का भी यहाँ पर देख सकते हो एक ओवर में दस रन दिया और गेंदबाजी के लिए नहीं आया। ए महमूद भी पहले ओवर में देखा जब पहले मैच के स्कोर कार्ड में एक ओवर में सत्रह रन दिया तो गेंदबाजी के लिए नहीं आया। इस बार अच्छी गेंदबाजी किया तो दो ओवर कराया गया, दो ओवर कराया तो निश्चित तौर पर विकेटें मिलेगा, दो विकेटें ले गया। तो यहाँ से देखा जाए एन शहजाद यहाँ से कैप्टन का इंपॉर्टेंट है, जो कि बल्लेबाजी और गेंदबाजी अच्छा खासा इनको मिल रहा है। फिर से बल्लेबाजी इस प्रकार रहा, गेंदबाजी इस प्रकार से यहाँ पर चार विकेटें मैसन यहाँ पर ले गए, तो बढ़िया गेंदबाज है, लेकिन बस दो ओवर करना चाहिए। ये सर्वर दो विकेटें ले गए, बल्लेबाजी ऊपरी क्रम पे आ जाते हैं, यहाँ पर देख सकते हो ये सर्वर यहाँ पर चौथे नंबर पे आए।
इनके अलावा एन शहजाद इस बार ओपन आ गए, तो एन शहजाद इंपॉर्टेंट है। एन शहजाद गेंदबाजी भी करते हैं, लेकिन यहाँ पर देख रहे हो ना कुछ मुकाबले में गेंदबाजी नहीं कर रहा है। ए सिंह यहाँ पर दो ओवर फुल किया, तीन विकेटें ले गए। इस मैसम भी दो विकेटें, तो इस मैसम की बात करें इनका रिकॉर्ड अच्छा है। इनके अलावा बल्लेबाजी में एन शहजाद फिर से संतावन जड़ा, जब बढ़िया बल्लेबाजी कर रहा था गेंदबाजी कम किया, लेकिन इस मुकाबले में इन्होंने दो ओवर किया। तो कैप्टन भास के लिए सबसे ज़्यादा बेहतर ए जैब दो विकेटें ले गए। इनके अलावा एन शहजाद उनतीस पे इक्यावन, फिर से एन शहजाद दो विकेटें भी ले गए। तो इस प्रकार से स्कोर कार्ड है, मैं दिखाते जा रहा हूँ। अब इधर एन शहजाद जो है वो वन डाउन के जगह ओपन आना स्टार्ट कर दिए थे। तो बाकी प्लेइंग इलेवन जो भी आएगा वो तो मैं आप लोगों को सर्वर वो मैं अपडेट कर दूंगा, लेकिन यहाँ पर ये सर्वर तीन विकेटें ले गए। बल्लेबाजी देखा ये चौथे नंबर पे किए तो ये भी बढ़िया है। ये जैब भी यहाँ पर गेंदबाजी कर लेते हैं, इस मुकाबले में नहीं किया। गेंदबाजी के ऑप्शन बहुत सारे थे इस वजह से, तो ये सब हम लोगों को समझना चाहिए। तो यहाँ पर स्कोर कार्ड देखते जाओ, स्क्रीनशॉट आप ले सकते हो। तो दोस्तों हमें लगता है कि MAL का टीम का बहुत ज़्यादा स्कोर कार्ड हम लोगों ने देख लिया, अब दूसरे टीम का स्कोर कार्ड देखना चाहिए, इतना काफ़ी है। लास्ट में लाइनअप के बाद मैं प्लेइंग इलेवन सेंड कर दूंगा कि इनका बैटिंग ऑर्डर क्या है, फिर मज़े से टीम बना सकते हैं। MAL की तरफ से हमें नहीं लगता है कोई डाउट होना चाहिए, शानदार आप सात से आठ प्लेयर यहाँ पर देख सकते हो। अब यहाँ पर एम अदनान खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट है ज़रूर, इनके ऊपर हम लोग फोकस करेंगे। शुरुआत के कुछ मुकाबले नहीं खेले तो इधर खेले तो अच्छा किया इन्होंने। फिर से एम अदनान यहाँ पर एक रन पे आउट हो गए, लेकिन यहाँ पर एक चीज़ है कि गेंदबाजी नहीं कर रहा है तो कितनों बढ़िया हो जाए, लेकिन एन शहजाद यहाँ पर सबसे बढ़िया है MAL की टीम में कैप्टन वाइस के लिए, दूसरा एस सरवर, तीसरा एस जैब। तो दोस्तों यहाँ पर OEI का स्कोर कार्ड देखा जाए तो के पटेल ए एफ स्टोमैन यहाँ पर ओपन आते हैं। सी ग्रीन सील्ड्स की बात के कमाल का प्लेयर है भैया, याद रखना इनके ऊपर, गजब का गेंदबाजी करेगा तो सोने में सुहागा वाली बात हो जाएगा। इनके अलावा यहाँ पर बी बर्डन हॉल्ट्स की बात करें, यहाँ पर साथ में इन्होंने तेरह जड़ा। गेंदबाजी किस प्रकार से इनका चल रहा है तो गेंदबाजी क्रम यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं। सी ग्रीन सील्ड्स की बात किया, अगर यदि ये दो ओवर करेगा और साथ में बल्लेबाजी जिस तरह से करता है तो कैप्टन वाइस के लिए भी इंपॉर्टेंट है। जे खान भी बल्लेबाजी अच्छा कर लेता है, लेकिन कितने नंबर पे आएगा ये एक बड़ा सवाल है। एम निपो की बात करें, ये भी एक बढ़िया क्वालिटी गेंदबाजी ये भी करता है। एफ स्टोमैन ऊपर आ रहे हैं, दो ओवर कर रहे हैं, ये भी कैप्टन वाइस के लिए बेहतर ऑप्शन यहाँ पर हो जाएंगे। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर दूसरा OEI का स्कोर कार्ड देखा जाता है। यहाँ पर एफ स्टोमैन यहाँ पर तैंतीस जड़ा, इनके अलावा जी सी ग्रीन सील्ड्स की बात किया, ये वन डाउन आया, उनके बाद वे ओपन आए थे, इस बार एफ स्टोमैन ओपन आए, ये वन डाउन आया, तो ये यहाँ पर हो रहा है। पी जौन जट की बात करें यहाँ पर तेरह पे पच्चीस, हालांकि इनका बल्लेबाजी कम आता है। एन निप्पो की बात करें पाँच पे ग्यारह, ये बढ़िया बल्लेबाज है। गेंदबाजी इस प्रकार से जे सी ग्रीन सील्ड्स गेंदबाजी कर रहे हैं तो कैप्टन वाइस इन्हीं के ऊपर जाना चाहिए, एन सजाद और ये ज़्यादा बेहतर है। जे खान बढ़िया है, बल्लेबाजी नहीं कर रहा, सिर्फ गेंदबाजी तो ठीक ठाक है, पिक करेंगे। एन निप्पो की बात किया, बल्लेबाजी ऊपर आएंगे तो इंपॉर्टेंट है। एफ स्टोमैन गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों कर रहा है, ये अदर कैप्टन वाइस चॉइस है, लेकिन वो तो मैं बार बार कर रहा हूँ कि एक ओवर पिटाई पड़ने के बाद दोबारा नहीं आएगा। एफ स्टोमैन और एम स्टोमैन दोनों के साथ ऐसा हुआ और बाकी सारे गेंदबाज के साथ ऐसा होता है। अगला स्कोर कार्ड देखा जाए तो भाई ओई की टीम जो है काफ़ी ज़्यादा आक्रामक है।
बड़े हॉर्स्ट की बात करें, यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर चार ओवर में चार गेंद पे छह रन ही बनाए, लेकिन एप स्टोमैन से ग्रीन सील्ड्स इन दोनों के ऊपर सबसे ज्यादा दारोमदार करता है, गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करता है, दोनों को कैप्टन वाइस देखो कोई डाउट नहीं। अदर टीम पे एन शहजाद, ए सरवर, ए जैब जरूर है, लेकिन ये दोनों काफी धमाकेदार है। पहला सी ग्रीन सील्ड्स, दूसरा एन शहजाद, एप स्टोमैन, इन तीनों के ऊपर ही कैप्टन वाइस हमें लगता है जाना चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर गेंदबाजी की तौर पे देखा जाए तो यहाँ पर इतना बड़ा स्कोर जाएगा तो विकेटें तो गिरेगा, यहाँ पर तीन विकेटें इनका फायदा जे खान उठा गए। हालांकि ये बल्लेबाजी भी अच्छा कर लेता लेकिन बल्लेबाजी इनको मौका नहीं मिला। एन निप्पो की बात की जाए, एम निप्पो ये भी बल्लेबाजी बेहतर कर लेता है, अगर टॉप ऑर्डर पे दिखाया जाए तो बेस्ट चॉइस है। एम स्टोमैन कितना ओवर करेगा कहना मुश्किल, अच्छा गेंदबाजी करेगा, दो ओवर पिटाएगा कोई तो उनका भरपाई ये करेगा। एम तारिक दो ओवर में बारह रन देकर एक विकेट। डी मार्टिन्स की बात की जाए, एक ओवर में ग्यारह रन देकर यहाँ से एक विकेट ले गए। इनके अलावा दोस्तों OEI का फिर स्कोर कार्ड देखा तो आपको पता होगा के पटेल ओपन आ रहे हैं, फॉलोअप साबित हो रहे हैं, एफ स्टोमैन सी ग्रीनसेल्ड के ऊपर ही इनका चल रहा है, बाकी ये लोग थोड़ा बहुत करके यहाँ पर योगदान दे रहे हैं। गेंदबाजी इस प्रकार से जिनको पिटाई पड़ रही है दोबारा ओवर नहीं डाल रहे हैं, बाकी सारे लोग अच्छे खासे गेंदबाजी कर रहे हैं। इनके अलावा भी दोस्तों यहाँ पर स्कोर कार्ड देखा जाए तो यहाँ पर देख सकते हो एपिस्टोमैन से ग्रीनसेल्ड, तो हमें नहीं लगता ज़्यादा स्कोर कार्ड देखना चाहिए, सीधा कॉम्बिनेशन देखना चाहिए, ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जितना देखोगे बस वो सेम नजर आ रहा है तो आपको पता है, बाकी सारा कुछ लाइनअप के बाद तो हम लोग देख ही लेंगे। तो मेरे भाई कॉम्बिनेशन देखेंगे, लेकिन इससे पहले यदि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि ड्रीम इलेवन से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इन्फॉर्मेशन दे देता हूं। जैसे कि फ्री में T shirt, discount, cash bonus कुछ भी हो, सारे लोगों को मैंने दिलवाया जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब करके रखा था। इनके अलावा भी कुछ जानकारी लेना हो इंस्टाग्राम पे मैसेज करो, मैं वहाँ पर सारे लोग का रिप्लाई देता हूँ, वो भी बेहतर तरीका से। तो दोस्तों यहाँ पर चलिए यहाँ पर टीम क्रिएट करते हैं। यहाँ पर देखा जाए विकेट कीपिंग सेक्शन पे तो आर सिंह की बात करें, इनका रिकॉर्ड ठीक ठाक है, ऊपरी क्रम पे बल्लेबाजी करेंगे तो बेहतर है। फिलहाल के लिए जो जे पोपट की बात करें इनको फिलहाल पिक कर लेते हैं, जो कि सेफ सटीक है, बल्लेबाजी खास है ही नहीं, विकेट कीपिंग अभी हटा कर ही चलना है। सी ग्रीनशील्ड यहाँ पर एपिस्टोमैन यहाँ पर इंपॉर्टेंट प्लेयर के ऊपर हम लोग बात करेंगे। इनके अलावा अभी किन्हीं के ऊपर नहीं जाना है। इनके अलावा यहाँ पर ए सिंह, एन शहजाद के पटेल ओपन आ रहे हैं, लेकिन कितने नंबर पे आएंगे, बल्ले सॉरी बल्लेबाजी कर रहे हैं ओपन, लेकिन फ्लॉप जा रहे हैं। ये जब दोनों चीज़ कर रहे हैं तो इंपॉर्टेंट यहाँ से हो जाएंगे। इनके अलावा इस सर्वर यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। इस मौसम की बात करें, इन्होंने लगातार बेहतर प्रदर्शन किया। अब यहाँ पर जो छः दो आठ प्लेयर तीन प्लेयर पिक करेंगे वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला। अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर डी मार्टिन भी ठीक ठाक है, वाई सबीर अगर जो देखा जाए पहले गेंदबाजी करेंगे जहाँ से वाई सबीर इंपॉर्टेंट हो जाएगा। ये महमूद भी बढ़िया है, इनके अलावा जेड अली भी खेलेंगे तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। कि पटेल ओपन आ रहा है, गेंदबाजी भी ये करता है, लेकिन देखा जाए लास्ट सीजन गेंदबाजी ये नहीं किया था, तो इस वजह से जे खान यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, लगातार इन्होंने बेहतर प्रदर्शन करके दिया।
इनके अलावा एम शाहिद की बात करें, अगर यदि खेलते हैं तो जरूर अपनी टीम पे पिक करेंगे, गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों करने की क्षमता रखते हैं। तो फिलहाल के लिए अभी ये नहीं खेले तो इनको मैं पिक नहीं किया हूँ। तो ये है यहाँ पर एम अदनान को यहाँ पर पिक कर लेते हैं, अजहर अदनानी खेलेंगे तो ये भी इंपॉर्टेंट है, अलग टीम से खेल रहे थे, गेंदबाजी बल्लेबाजी दोनों कर रहे थे। ये साल ये ओपन आ रहे थे, ये हम लोगों ने देख लिया। तो यहाँ पर एक प्लेयर जो एम स्टोमेन ये गेंदबाजी करता है, लेकिन इंपॉर्टेंट एम अदनान है, यहाँ पर मैं इनको पिक करूंगा। कैप्टन वाइस, कैप्टन वाइस के लिए यहाँ पर देखा जाए तो सी ग्रीनशील्ड, इनके अलावे यहाँ पर बीसी के लिए एन शाहजाद। तो ये दिन ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये दोनों होना चाहिए। अदर कैप्टन वाइस की बात किया, एपिस्टोमेन यहाँ पर आएगा दूसरा, तीसरा यहाँ पर ये सरवर, चौथा ये जैव जे खान, इन सब आ जाएगा, लेकिन ये दोनों ज़्यादा बेहतर है। कैप्टन वाइस आप रिवर्स भी कर सकते हो। तो दोस्तों ये टीम आप सेव करके रख लो, इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने Telegram channel domestic playing 11 पे। तो दोस्तों आशा करते हैं लक्ष्मी बिसारी में ओल भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर आए, सारे लोगों पे सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे, आप भी अच्छा खासा विनिंग करो, मैं भी विनिंग करूँ। इन्हीं के साथ मैं अपनी वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।